Mahadev. Astro nishant bharddwaj में मैं आपका स्वागत करता हूं। सबसे पहले तो मेरे सनातन परिवार के जितने भी सदस्य हैं उनका कोटि कोटि अभिनंदन है भाई। और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया उनसे निवेदन है कि प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और कंट्रीब्यूट ज़रूर कीजिए, जितना भी आप सब लोग मिलके कर सकते हैं। कई दिनों से मेरे पास ये प्रश्न आ रहा था कि कर्ज से मुक्ति कैसे मिले। महाराज जी, इस विषय पे आप हमें मार्गदर्शित करें। तो कर्ज तो चुकाने से ही मुक्ति मिलती है भाई। आज इसी सब्जेक्ट पे बात करेंगे। आपने यदि किसी से कोई भी कर्ज लिया है तो उसको चुकाना तो पड़ेगा। अब ये डिपेंड करता है कि आपने कर्ज कितनी ब्याज दर पे लिया है। तो जिसने जितनी ज्यादा ब्याज दर पे लिया है उतनी ब्याज उतना ब्याज समेत चुकाना पड़ेगा भाई। कोई अगर ये सोचते हैं कि बिना चुकाए मुक्ति मिल जाएगी, इसका कोई मार्ग मैंने तो अभी तक देखा नहीं है। ये तो ईश्वर ही कोई कृपा कर दे तो अलग बात है, तो उसके लिए आपको ईश्वर के रास्ते चलना पड़ेगा। जो आदमी चलना नहीं चाहता, बहुत कठिन है। कई लोग मुझसे कहते हैं कि आप जो है आश्रम में वीडियो क्यों नहीं बनाते। ये देखिए, क्योंकि ये अभी जिस जो जिस आश्रम में ज़्यादा काम चलता है, मेरा आना जाना होता है, वहाँ पे ये आसपास इतनी आवाज़ें बहुत हैं। अब ये गाने वाने बजाते रहते हैं और ज़ोर ज़ोर से बजाते हैं, और मेरे को देखने के बाद तो और भी ज़ोर से बजाते हैं। ये कुछ विघ्न संतोषियों की, मलेच्छों की दुकानें हैं बाहर। खैर, कर्ज से मुक्ति कैसे मिले ये विषय है। आपने देखा है कभी आपने बैंक से कर्ज लिया हो तो वो माफ हो गया हो? मैंने तो नहीं देखा भाई। पुराने जमाने में साहूकार होते थे, खाल उधेड़ लेते थे, पीढ़ी दर पीढ़ी कर्ज को चुकाते थे। तो आप जन्म दर जन्म अपने कर्जों को उतारते रहते हैं और और नए कर्जे चढ़ाते रहते हैं। बोले क्या होगा, देखते हैं।
मरने के बाद किसने देखा है, अभी तो आनंद कर लो। आनंद आप नहीं करते, आनंद तो शरीर करता है, क्योंकि आप जितनी सारी भोगी चीजें हैं वो आप शरीर के लिए इकट्ठी करते हैं, अपने लिए तो करते ही नहीं है। आत्मा को तो आनंद सिर्फ परमात्मा से ही मिलता है। ये जितने भी आप नाना प्रकार के कार्मिक बंधनों में बंधते हैं और कर्ज कर इकट्ठा करते हैं, वो सिर्फ शरीर के लिए करते हैं भाई। और शरीर का कर्ज शरीर से ही चुकाना पड़ता है। आपको पुनः जीवन लेना पड़ेगा, आपके कर्मों के हिसाब से ग्रह स्थितियां बनेगी, फिर आप जीवन लेंगे। और आप ही नहीं, वो सारे लोग जिनसे आपको लेना देना है वो सभी सामूहिक जन्म लेते हैं। कोई दो दिन पहले, कोई दो दिन बाद, कोई माँ बन के आता है जिसे चुकाना है बच्चों का कर्ज, वो माँ बाप बन के आते हैं। और जो बच्चे हैं उनके बच्चे भी आते हैं। ये फर्क सिर्फ कुछ सेकंडों का ही होता है, अगर आप ब्रह्मांड की आ, समय का की गति देखें तो। सामूहिक हजारों ये आत्मा एक साथ जन्म लेती है, एक दूसरे का कर्जा चुकाने के लिए, एक दूसरे को प्रोटेक्ट करने के लिए, और इस मनसा के साथ कि हम आगे कर्जदार नहीं बनेंगे। लेकिन वो जो परिस्थितियों का निर्माण होता है, उससे उस निकलने के लिए और बहुत सारे कर्जे ले लेते हैं, बहुत सारे बंधनों में बन जाते हैं। होना तो ये चाहिए कि आप लो ही ना कर्जा। माँ बाप नाक रगड़ते हैं लोगों के सामने, मेरे भाई मेरे बच्चे की फीस भरनी है, मेरे बेटे को दूध, बच्चा है छोटा, उसको दूध के लिए पैसे चाहिए, भोजन कराना, बच्चे भूखे हैं। क्यों करते हैं वो? क्योंकि उनसे कर्जा लिया हुआ है। नाक रगड़ के भी उनको तो खिलाएंगे आप, भले ही वो बड़े होके आपको आपको ठोकर मार दें, लेकिन आपको अपना कर्जा उतारना पड़ेगा। और अगर उसके बावजूद भी आप उनसे अपेक्षा रखते हैं कि मेरा बेटा मेरे लिए ये करेगा, मेरी बेटी मेरे लिए ये करेगी, तो ये नया कर्जा है। और बन जाओ, फिर आप उनके लिए करो। किसी भी व्यक्ति पे निर्भर होने से अच्छा है ईश्वर पे निर्भर रहा जाए। अगर आप ईश्वर के कर्जदार या ईश्वर आपका कर्जदार हो गया तो भी आनंद ही आनंद है। अगर आप ईश्वर के कर्जदार हुए तो ईश्वर आपसे वसूलेगा, तो इससे इस बहाने वो कनेक्ट तो रहेगा।
और ईश्वर आपका कर्जदार हुआ तो भी आनंद ही आनंद है, भक्ति करवाएगा, आपकी सेवा करेगा, आपको अपने समीप रखेगा। तो कर्जा तो एक ही भला है भाई, बाकी सारे कर्जे तो बहुत दुखी करने वाले हैं। और उनसे निपटने का एक ही साधन है कि परमपिता परमात्मा की शरण में चले जाइए, वो ही काट सकता है इन जन्म जन्मांतर के बंधनों को। किसी सच्चे गुरु को धारण कीजिए और गुरु के सन्मार्ग में आप ईश्वर के सानिध्य में चले जाइए। क्योंकि अगर सही तरीका ना पता हो तो मार्ग भटकने की आशंका रहती है। सिद्धियां दे देता है ईश्वर, अपने पास नहीं आने देता, तो आदमी गलत रास्ते पे जाके वो सिद्धियां लेके बैठ जाता है, ईश्वर से दूर हो जाता है। गुरु क्या करता है, समय समय पे आपको सचेत करता रहता है कि इसमें मत पड़ना, ये उलझाने वाला काम है। फिर भी आप उलझो तो वो कुछ नहीं कर सकता, बल्कि किसी ने आपको शिष्य स्वीकार किया तो आपके कर्मों का जिम्मेदार भी वो हो जाता है कि गुरु के रहते हुए शिष्य जो है गलत रास्ते पे चला कैसे गया, ये जिम्मेदारी गुरु की है। साम दाम दंड भेद नीति शास्त्र वेद ज्ञान कैसे भी करके उसको गलत रास्ते पे जाने के लिए रोके, ये उसका काम है। बट नए तो आजकल गुरु मिलते हैं भाई, सब तो खुद अपने आप में उलझे हुए लोग हैं, और गुरु मिल भी जाएं तो न उनको वैसे शिष्य मिलते हैं। खैर, कर्ज तो चुकाने से ही चुकेगा। हमारे गुरु साहब कहते हैं, भोग्या कटे भाग्या कौन कटे भाया। भोगने से कटेंगे, भागने से नहीं कटेंगे। तो भागिए मत अपने कर्मों से, जो भी उसका फल मिल रहा है उसको भोगिए, हंसते हुए भोगिए, हंसते हुए किए थे। भागने से नहीं कटेंगे, उसका ब्याज बढ़ता जाएगा, वो चुकाना पड़ेगा, बार बार आके चुकाना पड़ेगा। तो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, आशा आपको पसंद आया होगा। प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और कंट्रीब्यूट ज़रूर कीजिए जितना भी आप कर सकते हैं। महादेव।